मेरे प्यारे साथियों नमस्कार, मैं सुखवीर सिंह अपने सभी साथियों का इस कंपटीशन Community परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, हम लोग संग्राम सीरीज की बात कर रहे हैं और इसमें हम ये देखने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरह से बेहतरीन आंसर को लिखा जा सकता है, एक आंसर को कैसे ड्राफ्ट किया जा सकता है, एक सीक्वेंस क्या होना चाहिए, एक पैटर्न क्या होना चाहिए। तो कल हम लोगों ने पार्ट वन में जो बात की थी दो नंबर, चार नंबर और आठ नंबर के प्रश्न की बात की थी, और आज हम बात करेंगे साथियों पंद्रह नंबर के प्रश्न की। तो किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि लाख दलदल हो पैर जमाए रखना, लाख दलदल हो पैर जमाए रखना, हाथ खाली हो सर उठाए रखना। कौन कहता है कि चलनी में पानी जम नहीं सकता, अरे बर्फ होने तक बस हौसला बनाए रखना। साथियों आप अच्छा करेंगे, बेहतर करेंगे। तो चलिए आज के हम सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं किस तरह से एक बेहतरीन प्रश्न को लिखा जा सकता है। ठीक, तो प्रश्न हमारा यहाँ है। सबसे पहले, क्योंकि मैंने कल बताया था आपसे कि जो पीएससी आयोग है आपका, CGPSC जो आयोग है, और ये मौर्य काल, गुप्त काल, जैन, बौद्ध, यहाँ से बेहतरीन तरह के पंद्रह नंबर के प्रश्न ये पूछता है। तो सबसे बड़ी बात होती है कि भाई हम पंद्रह नंबर के प्रश्न को किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक प्रश्न लिया है कि मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों की चर्चा करो। मेरे प्यारे साथियों, लास्ट टाइम जब आपने देखा था एक प्रश्न आया था आपके आयोग में पूछा गया था कि मौर्य साम्राज्य के पतन में अशोक की भूमिका पूछी थी। किसकी भूमिका पूछी थी? यहाँ पर अशोक की भूमिका पूछी थी कि मौर्य साम्राज्य के पतन में अशोक की क्या भूमिका थी। इस अशोक का कंट्रीब्यूशन पूछा था मौर्य साम्राज्य के पतन में पंद्रह नंबर में। तो मैंने यहाँ पर आपको यहाँ पर इस प्रश्न को ये सॉल्व करेंगे कि भाई मौर्य साम्राज्य के पतन के टोटल कारण क्या थे, उन कारणों की हम लोग बात करेंगे। क्योंकि आप लोग जानते हो अगर हम मौर्य साम्राज्य की बात करें यहाँ पर, तो आपको ये बात पता होगा कि जो मौर्यन एम्पायर था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा यहाँ पर इस साम्राज्य की स्थापना की जाती है, ठीक है ना, तीन सौ तेईस बीसी में। और यहाँ पर यह साम्राज्य कब से कब तक चलता है, एक सौ चौरासी बीसी तक चलता है ये। और आपको पता है चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इसका बेटा बिंदुसार आता है, बिंदुसार आता है, और बिंदुसार के बाद अशोक आता है, बिंदुसार के बाद अशोक आता है। और अशोक के बाद से कोई ऐसा योग्य शासक नहीं हुआ जो इस साम्राज्य को संभाल पाता। और उसके बाद धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप क्या होता है, मौर्य साम्राज्य का पतन हो जाता है। और मौर्यों का जो अंतिम शासक था जिसका नाम आपने सुना होगा बृहद्रथ, और बृहद्रथ जो अंतिम शासक था इसकी हत्या इसका सेनापति जो पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग करता है। और पुष्यमित्र शुंग जब इस साम्राज्य के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करता है और वो एक अपना नया वंश शुंग वंश स्टार्ट कर लेता है, जिसे हम लेटर मौर्य टाइम पीरियड में पढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर मौर्य साम्राज्य के पतन के यहाँ पर क्या पूछा है, कारण पूछा है। तो एक बार प्रश्न पूछा था कि मौर्य साम्राज्य के पतन में अशोक की क्या भूमिका, क्या अशोक जिम्मेदार था, क्या अन्य कारण भी जिम्मेदार थे? तो यहाँ पर पतन के अनेक कारण हैं, तो उन कारणों को हम क्या कर सकते हैं, अनेक पतन के उन कारणों को हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो पहले आप क्या दोगे, एक परिचय दोगे। भाई पंद्रह नंबर का प्रश्न पूछा है और 175 मार्क हैं, सॉरी वर्ड है, 175 क्या है, ये शब्द होंगे यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है, मार्क है यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर 15 नंबर का प्रश्न है, 175 शब्द पूछे जा रहे हैं, तो कम से कम आपको इसमें कम से कम आपको 17 से 18 लाइनें आपको लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो इसको आप कैसे करोगे, इसके सबसे पहले आप क्या दोगे, परिचय दोगे, जो अभी हमने बताया परिचय के बारे में कि ऐसे जो मौर्य साम्राज्य था और इसका है ना चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य ने स्टेब्लिश किया और अशोक तक यहाँ पर योग्य शासकों का काल देखा जाता है, लेकिन अशोक के पतन के, अशोक की मृत्यु के बाद यहाँ पर मौर्य साम्राज्य का पतन प्रारंभ हो जाता है। अंतिम शासक रहा बृहद्रथ, उसकी हत्या उसी का सेनापति पुष्यमित्र शुंग करता है और एक नए शुंग वंश की स्थापना करता है। तो इस पतन के लिए अनेक कारण जिम्मेदार थे, ठीक है ना। तो परिचय आप लिखेंगे, परिचय के बाद वो कौन कौन से कारण जिम्मेदार थे, उन कारणों की क्या करेंगे आप, चर्चा करेंगे। तो आपने चाहे आप मौर्य साम्राज्य का पतन जरूर पढ़ रहे हैं, लेकिन गुप्ता साम्राज्य का पतन पढ़ेंगे, किसी भी साम्राज्य का पतन पढ़ेंगे, तो कुछ फैक्टर क्या होते हैं, कॉमन होते हैं, वो सभी साम्राज्य के पतन के लिए जिम्मेदार होते हैं। जैसे कौन कौन से कारण कॉमन हो सकते हैं, कौन से कारण अलग हो सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ इसके पतन के कारणों की बात करें, पहले कारण की अगर हम बात करें तो भाई साहब इस पतन के कारण में हम देखेंगे अयोग्य, अशोक के बाद क्या हुए, अयोग्य शासक हुए, अयोग्य एवं निर्बल शासक, अयोग्य एवं पूरी तरह से निर्बल यहाँ पर क्या हुए, शासक हुए, निर्बल क्या हुए यहाँ पर, शासक हुए। और आप इस बात को जानते हैं कि जो अशोक था, अशोक के समय तक आते आते जो साम्राज्य में इसके में उड़ीसा यानी कलिंग वाला क्षेत्र था, बंगाल वाला, नेपाल, इधर कश्मीर और इधर अफगानिस्तान, इधर ये गुजरात, इतना बड़ा भूभाग था इसका। और इतने बड़े साम्राज्य को चलाना कोई आम व्यक्ति के बस की बात नहीं थी। और इतने बड़े साम्राज्य को चलाने के लिए योग्य शासक होना चाहिए, मजबूत शासक होना चाहिए, ताकतवर। जैसे अगर वर्तमान की बात की जाए तो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री की विदेश नीति बहुत अच्छी सुनी जा रही है, बहुत ढेर सारे है ना <coughs> लोग इसकी प्रशंसा करते हैं। तो यहाँ पर क्या थे, अयोग्य एवं निर्बल शासक थे और वो इतना भारी भरकम जो विस्तार था राज्य का वो संभाल ही नहीं पाए। आप इधर देखोगे, इधर ये कर्नाटक वाला, इधर उड़ीसा वाला, इधर बंगाल वाला, इधर ये नेपाल वाला, इधर ये अफगानिस्तान वाला, पाकिस्तान, ये पूरा क्षेत्र ये कहाँ पर है, अशोक के साम्राज्य में था, ठीक है ना। <coughs> तो इस तरह से यहाँ पर क्या है, इतने बड़े साम्राज्य को चलाने के लिए योग्य व्यक्ति चाहिए। और यहाँ पर क्या है, अशोक एक, अशोक के बाद एक निर्बल शासक होते हैं, एक से एक निर्बल आते हैं और वो इस प्रशासन, शासन प्रशासन को संभाल ही नहीं पाते हैं। फिर दूसरा पॉइंट क्या होना चाहिए, दूसरा पॉइंट होना चाहिए स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे। अब जैसे अयोग्य एवं निर्बल शासक, अब इसके बारे में आप क्या लिखें, कम से कम दो तीन लाइनें लिख दें। जैसे अशोक के बाद है ना, चाहे दशरथ हुआ, चाहे संप्रति हुआ, चाहे बृहस्पति हुआ, चाहे इंद्रपलित, चाहे बंधुपलित और चाहे अंतिम शासक हो, दो चार शासक जो कमजोर शासक हुए उनका नाम लिख देंगे और उसके बाद क्या करेंगे, इसको फाइनल करेंगे। फिर दूसरा कार्ड आप खोजेंगे, लिखेंगे दूसरा कार्ड कि भाई जो मौर्यों का जो शासन प्रशासन था ना, उसमें केंद्रीकरण ज्यादा था, सेंट्रलाइजेशन ज्यादा था। शासन प्रशासन का क्या था, केंद्रीकरण। शासन प्रशासन में क्या है, केंद्रीयकरण ज्यादा था, सेंट्रलाइजेशन ज्यादा था। अब सेंट्रलाइजेशन का मतलब आप समझ ही रहे हो कि भाई यहाँ पर ये मगध में बैठे हुए हैं, यानी पाटलिपुत्र में ये लोग कहां पर है, राजा कहां पर है, पाटलिपुत्र में राजा बैठा हुआ है, ठीक है ना। और हमने कहा कि शासन कैसा है, हमारा पॉइंट क्या था दूसरा, कि जो इनका शासन है, प्रशासन, शासन जो प्रशासन, उसमें क्या है, केंद्रीकरण का भाव ज्यादा है, केंद्रीयकरण का भाव ज्यादा है। तो मतलब यह केंद्रीकरण को क्या रिप्रेजेंट करना चाहता है, ये ये बताता है कि यहाँ की जो सभी डिसीजन लिए जाते थे वो राजधानी से लिए जाते थे। सभी डिसीजन कहाँ से, राजधानी से लिए जाते थे। अब छोटा कोई भी मुद्दा हो, हर मुद्दे का समाधान क्या से होगा, राजधानी से होगा। अब एक बात सोचो, जब भारत में जो पंचायती राज जब लागू नहीं हुआ था, तिहत्तर चौहत्तरवां संविधान लागू नहीं हुआ, तो उससे पहले हर गांव की समस्या को कहाँ ले जाया जा रहा है, जिलाधिकारी के पास ले जा रहा है। गांव की जो नाली टूटी है वो भी जिलाधिकारी के पास, गांव की स्ट्रीट लाइट टूटी है वो भी जिलाधिकारी के पास, पुलिया टूटी है, खड़ंजा टूटा, जो भी छोटी छोटी समस्याएं सब जिलाधिकारी के पास जा रही हैं। तो यहाँ पर क्या है, जब वर्तमान में पंचायती राज लागू किया गया तो सत्ता का विकेंद्रीकरण हुआ कि नहीं हुआ? और यहाँ पर भी वही है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सारी चीजें केंद्र से डिसाइड हो रही हैं, हर छोटी बड़ी चीज केंद्र से डिसाइड हो रही है कि भाई जो करेगा सो केंद्र करेगा। तो ऐसे में यहाँ पर जब केंद्रीकरण ज्यादा था तो जनता में क्या था, थोड़ा असंतोष होता है। एक तो राजा अयोग्य निकले अशोक के बाद, और ऊपर से शासन प्रशासन में केंद्रीकरण ज्यादा है, तो ऐसे में ये केंद्रीकरण प्रशासन भी क्या था, केंद्रीकरण प्रशासन भी मौर्य साम्राज्य के पतन के लिए जिम्मेदार था। ठीक है, दो पॉइंट आपने पढ़े। उसके बाद तीसरा क्या है कि जो बाद के जो शासक हुए, अशोक के जो बाद के शासक हुए, तीसरे पॉइंट में अगर हम देखेंगे तो जो अशोक के जो बाद के शासक थे, इन्होंने जनता पर क्या किया, टैक्स एकदम जबरदस्त अत्यधिक टैक्स वसूल कर रहे हैं। अगर आप देखोगे अर्थशास्त्र में जो 18 तीर्थ और 27 अध्यक्षों का जो नाम मिलता है, वो सभी लोग अपने अपने विभाग के क्या थे, प्रमुख थे, और हर चीज पर क्या लग रहा था, टैक्सेशन जबरदस्त। सबसे बड़ी बात तो यहाँ देखने को मिलती है कि प्रोस्टिट्यूशन भी मौर्य प्रशासन के अधीन ही था और प्रोस्टिट्यूशन को देखने के लिए वहां पर कौन था, एक गढ़ी का अध्यक्ष था। तो हर चीज पर, खानों पर, माइंस पर, उद्योगों पर, व्यापार पर, हर चीज पर उन्होंने क्या लिखा है, टैक्स लिया है। यहां तक कि जो सरकारी भूमि थी जिसे सीता कहा जाता था, और उस भूमि की देखरेख के लिए वहां से भी वो टैक्स वसूल कर रहे हैं। तो हर तरह से ये क्या कर रहे थे, अत्यधिक टैक्स वसूल कर रहे हैं। यहां तक कि ये धार्मिक लोगों की भावनाएं आहत करते थे और उन भावनाओं से भी क्या करते थे, मूर्तियां बिचवाते थे लोगों से, लोग मूर्तियां खरीदते थे और उसके बाद है ना बेचते थे बाजार में। तो इस पर भी इन्होंने टैक्स लिया था। तो यहाँ पर क्या था, कर अधिक था। कर यहाँ पर क्या है, कर अधिक होना, कर भी ये अधिक वसूल करते थे। तो इस पॉइंट को लिखेंगे कि हर चीज पर इन्होंने क्या लगा दिया था, कर लगा दिया था। ठीक है, फिर तीसरे के बाद चौथा पॉइंट क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर कि मौर्य साम्राज्य के पतन में और कारण कौन से जिम्मेदार रहे होंगे। तो यहाँ पर जो है राष्ट्रीयता का अभाव देखने को मिलता है। यहाँ पर राष्ट्रीयता का अभाव है, यहाँ पर लैक ऑफ है ना नेशनलिज्म, यहाँ पर राष्ट्रीयता का अभाव, राष्ट्रीयता का अभाव देखने को मिलता है कि सबके अपने अपने हित थे, सबके अपने अपने हित थे और कोई भी केंद्र से जुड़ाव महसूस कर ही नहीं पा रहा था, कोई भी इस केंद्र से जुड़ाव महसूस कर ही नहीं पा रहा था, सब अपने आप को अलग थलग समझते थे। यहाँ पर राष्ट्रवाद जैसी कोई भावना नहीं थी, राष्ट्रीयता का यहाँ पर अभाव है, है ना, राष्ट्रवादी भावना का क्या था यहाँ पर अभाव था। और यहाँ पर सबके अपने अपने हित थे। क्यों? यहाँ पर राष्ट्रीयता का अभाव था, राष्ट्रीय भावना का अभाव था, फिर भी अशोक के अधीन ये सब इतना बड़ा साम्राज्य था, तो उसकी वजह थी अशोक से लोग डरते थे, ऐसा लोगों का मानना है। कहानी समझे? तो यहाँ पर राष्ट्रवाद या राष्ट्रीय भावना का अभाव था और ये कारण भी क्या है, जिम्मेदार था। अगर लोगों के अंदर यहाँ पर लैक ऑफ नेशनलिज्म नहीं होता, राष्ट्रवाद का अभाव अगर नहीं होता, तो लोग भावनात्मक अटैचमेंट रखते मगध से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जैसे ही अशोक कमजोर होता है और वैसे ही जो क्षेत्रीय शासक थे, क्षेत्रीय जो अधिकारी थे, उन्होंने क्या कर लिया, अपने आप को स्वतंत्र कर लिया। कहानी समझे? और इस तरह से यहाँ पर चौथा पॉइंट कंप्लीट होता है। पांचवा पॉइंट क्या हो सकता है इसके पतन में? अगर दो दो लाइनें लिखोगे, दो दो लाइनें लिखोगे तब भी एकदम आपका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। कहानी समझ रहे हो ना? हाँ, तो पांचवा पॉइंट क्या हो सकता है? यहाँ जो मौर्य साम्राज्य था उसकी सांस्कृतिक विविधताएं बहुत ज्यादा थी, है ना, कल्चरल डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा थी यहाँ पर, सांस्कृतिक विविधता, सांस्कृतिक विविधता भी इसके पतन के लिए जिम्मेदार थी। कल्चरल जो डाइवर्सिटी थी, कैसे? जो सांस्कृतिक जो है, सांस्कृतिक जो विविधता है ये कैसे जिम्मेदार थी? तो इसके लिए आप ये बताओ, आपने अभी अपने अशोक के साम्राज्य को देखा कि भैया अशोक का जो साम्राज्य है, इधर ये अफगानिस्तान है, यहां पर कहां ये ये अफगानिस्तान तक है, इधर पाकिस्तान है, ठीक है ना, इधर ये दक्षिण भारत है, ये कहां पर, ये दक्षिण भारत, यहां पर आप देखोगे कलिंग।
और ये वाला कौन सा है? ये मगध, इधर ये बंगाल, इधर ये कश्मीर। प्रत्येक क्षेत्र की यहां पर इधर ये गुजरात, यहां पर ये क्या है? ये गुजरात है ये यहां पर, ठीक है ना। तो इन सभी क्षेत्रों की क्या है? डाइवर्सिटी अलग अलग है, विविधता अलग अलग है। अब देखो सांस्कृतिक विविधता तो अलग थी, अब यहां पर जो अफगानिस्तान वाला क्षेत्र है, इधर ईरान वाला क्षेत्र है, यहां पर यूनानी बसे हुए थे। तो यूनानी, जब आपने सेल्यूकस का नाम सुना होगा, ठीक है ना, तो उधर यहाँ यूनानियों से अटैचमेंट है। दक्षिण भारत की अपनी मान्यताएं थी, अपनी भाषा, अपनी बोली, रहन सहन अपना, कलिंग का अपना था, बंगाल का अपना था, कश्मीर का अपना था, सबकी अपनी अपनी सांस्कृतिक मान्यताएं थी और सबकी अपनी अपनी डाइवर्सिटी थी। तो ऐसे में यहाँ पर ये एक भी जो क्षेत्रीय, जो मैंने राजाओं की बात की, क्षेत्र की बात की, इन्होंने, इन लोगों ने मगध से अपना इमोशनल अटैचमेंट कर ही नहीं पाया। और जैसे ही राजा कमजोर होते हैं तो वैसे ही ये सब अपने आप में क्या हो जाते हैं? बिखर जाते हैं, अपने आप को अलग कर लेते हैं। कहानी समझ गए? और इसके साथ साथ यहां पर आर्थिक असमानताएं थी, आर्थिक असमानताएं भी थी यहां पर। आर्थिक असमानताएं क्यों नहीं होंगी भैया अफगानिस्तान के, दक्षिण भारत की, इनकी सब की अपनी अपनी क्या थी, आर्थिक रूप से भी ये सब असमान थे। अब इधर देखो आर्थिक रूप से कैसे असमान थे। अगर इस भारत की आप बात करेंगे तो यहां पर अफगानिस्तान जो पड़ता है, ये अफगानिस्तान है ना, अफगानिस्तान वाला जो क्षेत्र था उस टाइम, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य को चार प्रांत दहेज में मिले थे, एरिया, अराकोसिया, जेड्रोसिया और पेरोपनिस्टाई, और वहां पर उसने क्या किया था, अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। तो यहां पर जो अफगानिस्तान वाली, आज भी देखोगे वर्तमान में अफगानिस्तान में तालिबानी शासन है। अमेरिका ने बहुत कोशिश की वहां से तालिबानियों को खत्म करने की, लेकिन नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि वहां की डाइवर्सिटी अलग है, वहां की जो टोपोग्राफी है वो अलग है। तो वहां की जो क्या है, आर्थिक असमानताएं हैं, पहाड़ी क्षेत्र है, जंगली क्षेत्र है, पठारी क्षेत्र है थोड़ा सा। तो ऐसे में यहाँ पर उतने संसाधन नहीं थे जितने यहाँ पर इस गंगा घाटी में थे। और ये क्या है, ये गंगा घाटी जो है, गंगाटेक वैली जो है, गंगा घाटी बहुत उपजाऊ क्षेत्र था। आप क्यों नहीं भैया उपजाऊ होगा? आपने देखा है गंगा नदी निकल रही है, इसकी सहायक यमुना है, इधर से ये चंबल नदी आ रही है, है ना, इधर से ये सोन जा रही है, इधर से कोसी, गंडक, घाघरा, रामगंगा, है ना, इधर पुनपुन। तो ये तो गंगा वाला क्षेत्र है। इधर से ये आप देख रहे हो यहाँ ये ब्रह्मपुत्र तो असम का उपजाऊ मैदान बना रही है। तो गंगा का क्षेत्र बहुत संपन्न था। इधर पाकिस्तान वाला और ये पंजाब वाला क्षेत्र, ये वाला बहुत संपन्न था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो सिंध है इसकी सहायक नदियां यहाँ पर ढेर सारी थी, ठीक है ना, इनकी सहायक ढेर सारी नदियां थी यहाँ पर। तो ये क्षेत्र उपजाऊ है, ये भी क्षेत्र उपजाऊ है। लेकिन जैसे ये क्षेत्र उपजाऊ था, ये सिंध वाला क्षेत्र उपजाऊ था, वैसे दक्षिण भारत वाले में भी उपजाऊ कुछ क्षेत्र था, जैसे नदियों के किनारे वाला क्षेत्र, घाटी वाला क्षेत्र। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पठारी संरचना ज्यादा है, तो यहाँ पर भी आर्थिक रूप से कमजोर थे, ये लोग भी आर्थिक रूप से कमजोर थे। और जैसे अपन लोग क्या करते हैं, जैसे अपना कोई रिश्तेदार पैसे वाला है तो जब अपन उसके यहाँ जाते हैं तो क्या लगता है, थोड़ा सा अपने आप को हीन लगता है कि नहीं लगता है, है ना? या कोई और व्यक्ति है जिसके यहाँ हम जाने का प्रयास करते हैं, जाते हैं या उससे हमारी बात होती है, तो अपन क्या सोचते हैं, यार इसके यहाँ जाएंगे तो पता नहीं ये कैसा व्यवहार करेगा, हमें कैसे ट्रीट करेगा। ये सारी चीजें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। तो ये लोग जो हैं अफगानिस्तान वाले क्षेत्र का, ये पश्चिमी क्षेत्र नॉर्थ वेस्ट, ये साउथ वाले, ये सभी लोग अपनी तो एक तो सांस्कृतिक विविधताएं इनकी अलग थी, आर्थिक असमानताएं भी थी। तो ऐसे में ये इनसे यानी मगध वाले क्षेत्र से मौर्यों के जो मूल जो उत्तर भारत में जो यहाँ पर जो मगध है, इससे ये अपनी आपको जोड़ ही नहीं पाए। और जब अशोक की यहाँ पर मृत्यु होती है और कमजोर शासक आते हैं तो यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं, अपने आप को स्वतंत्र कर लेते हैं। और उसी तरह से जब ये स्वतंत्र करते हैं तो एक छोटे छोटे राज्यों की क्या पड़ जाती है, नींव पड़ जाती है। तो इस तरह से आपने अभी क्या देखा, आपने यहाँ पर देखा है ना, आपने सांस्कृतिक विविधता, आर्थिक असमानताएं देखी। इसके अलावा और क्या हो सकता है, तो यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट हो सकता है कि जो प्रांतीय शासक थे, प्रांतीय जो शासक थे, इन शासकों का अत्याचार जनता पर ये क्या कर रहे हैं, एकदम उन्हें टॉर्चर कर रहे हैं, हर तरह से टैक्स वसूल कर रहे हैं, उन्हें बहुत तरह से परेशान कर रहे हैं मेंटली फिजिकली, ठीक है ना। तो ये प्रांतीय जो शासक थे, उन शासकों ने क्या किया, अत्याचार किया। किस पर अत्याचार किया, जनता पर, है ना। अत्यधिक टैक्स वसूल करना, अन्य तरीकों से उनसे बेगार लेना। तो यहां पर फॉर एग्जाम्पल, जब जैसे जैसे बिंदुसार जब राजा था, जब बिंदुसार राजा था तब तक्षशिला में क्या हुआ था, जब बिंदुसार राजा था तो यहाँ पर तक्षशिला में एक रिवोल्ट, एक विद्रोह हुआ था कि नहीं हुआ था? तक्षशिला में जो विद्रोह हुआ था, विद्रोह हुआ और अशोक ने उसे दबाने के लिए, अशोक ने यहाँ तक्षशिला के विद्रोह को दबा, सॉरी बिंदुसार ने इस विद्रोह को दबाने के लिए किसे भेजा था, अपने बेटे अशोक को भेजा था कि नहीं भेजा था? अशोक यहाँ के गया, विद्रोह को दबाया और उसके बाद यहाँ पर शांति व्यवस्था को एकदम मेंटेन किया। और यहाँ पर यह कहा जाता है, जब उसने पूछा जनता से कि भाई क्यों विद्रोह कर रहे हो, समस्याएं क्या हैं, तो उसने कहा हमें राजा से कोई दिक्कत नहीं है, जो क्षेत्रीय, जो प्रांतीय जो शासक हैं, प्रांतीय जो वहां प्रशासन कर रहे हैं, वो लोग क्या कर रहे हैं, हमें टॉर्चर कर रहे हैं, हमको परेशान कर रहे हैं हर बात के लिए। तो इसके लिए यहाँ पर क्या किया हमने, यहाँ पर इनको जिम्मेदार ठहराया, ठीक है ना। और इसके बाद हम बात करेंगे एक अंतिम शासक अशोक की भूमिका, अशोक की भूमिका।
हम किसकी बात करेंगे? हम यहाँ पर अशोक की भूमिका की बात करेंगे। कहते हैं कि अशोक भी इसके लिए क्या था? जिम्मेदार था। तो अशोक की, अशोक को क्यों जिम्मेदार ठहरा जाता? आखिर इस बेचारे की क्या गलती है? इस बेचारे की क्या गलती है? ये तो महान शासक हुआ कि अशोक ने क्या किया? अशोक पहले शासक बनने से पहले ये क्या था? कलिंग युद्ध से पहले ये क्या था? ब्राह्मण धर्म का ये क्या था? ब्राह्मण धर्म को ये मानता था। और इसने अपने शासन के आठवें वर्ष क्या किया? इसने अपने शासन के आठवें वर्ष किया कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध किया, ठीक है ना। और ये हुआ था 261 बीसी में, 261 बीसी में ये कलिंग युद्ध हो गया। तो कहते हैं इसमें एकदम भारी नरसंहार किया इसने, एक लाख मारे गए लोग, एक लाख मारे गए, डेढ़ लाख इसने क्या बनाए, बंदी बनाए, है ना, दो लाख इसमें क्या हुए, घायल हुए, ठीक है ना, और लाखों लोग इधर से क्या हो गए, विस्थापित हुए, ठीक है ना, लाखों लोग विस्थापित हो गए। तो ये सभी जो कारण हैं वो कलिंग युद्ध के बाद उपजे। और इतनी भयंकर हिंसा को देखने के बाद अशोक ने क्या किया? अशोक ने कहा कि अब से हम हिंसा नहीं करेंगे और इसकी जगह हम क्या करेंगे, अहिंसा का पालन करेंगे। अहिंसा का, अहिंसा का हम क्या करेंगे, पालन करेंगे। तो इसने एक जो नाम मिलता है, कहते हैं कि भेरी घोष से, भेरी घोष से इसने क्या किया, धम्म नीति को इसने अपनाया कि हम युद्ध नीति से, हम युद्ध नीति से, युद्ध की तरफ से हम किधर जाएंगे, हम शांति की तरफ जाएंगे, शांति की तरफ हम शासन करेंगे। और शांति से जब शासन करेंगे, हम अहिंसा के माध्यम से शासन करेंगे, तो ये क्या लेके आया, अपनी एक धम्म नीति लेके आया। और जो धम्म नीति लेके आया उसको लोग कहते हैं कि मॉरल वैल्यू का कलेक्शन है। ये क्या है धम्म नीति? आपने जैसे धम्म या धर्म, जैसे संस्कृत में जिसे हम, संस्कृत में हम जिसे धर्म कहते हैं, तो इसी धर्म को हम पाली भाषा में, पाली भाषा में क्या कहते हैं, पाली भाषा में हम धम्म कहते हैं। तो अशोक अपनी धम्म नीति लेके आया। तो इस धम्म नीति में इसने क्या रखा, क्या शामिल किया, मोरल वैल्यू, नैतिक नियम, नैतिक नियम, मोरल वैल्यू का क्या है, कलेक्शन, समुच्चय। मोरल वैल्यू का क्या है ये समुच्चय, कि भैया ये क्या करता है कि अब हम राज्य को चलाएंगे ना, राज्य को अगर हम चलाएंगे तो नैतिक नियमों के माध्यम से चलाएंगे। अब नैतिक नियम क्या होते हैं, ऐसा दुनिया का कोई धर्म नहीं है जो हिंसा को बढ़ावा दे। सभी धर्म कहते हैं कि लोग अपने माता-पिता की सेवा करें, और अगर लोग माता-पिता की सेवा करेंगे तो मेरे भाई अनाथ आश्रम, सॉरी, जो वृद्धावस्था, वृद्धा आश्रम जो होते हैं वो नहीं होंगे। अगर सभी लोग अपने माता-पिता की सेवा करेंगे तो भारत में, विश्व में वृद्धाश्रम नहीं होंगे। सभी लोग बुजुर्गों की सेवा करें, छोटे-छोटे बच्चों को क्या दें, अच्छी शिक्षा दें, नैतिक शिक्षा दें, उन्हें जिम्मेदार बनाएं, जीव जंतुओं पर दया करो, प्राणियों पर दया करो। अगर गर्मी का समय है तो आप क्या करें, अपने घर के सामने थोड़ा सा बाल्टी में या फिर एक पानी के लिए कुछ अरेंजमेंट करें ताकि जो जीव जंतु है वो पानी पिए। अपने छत पर किसी बर्तन में पानी भर के रखें, छोटे छोटे पंछी जो आते हैं वो पानी पिए, थोड़ा एक कटोरी में आटा चावल रख दें। तो अशोक इन बातों की बात करता है कि ऐसे कार्य व्यक्ति को करने चाहिए और प्याऊ लगवाओ, फलदार वृक्ष लगवाओ, सराय बंधवाओ, सिंचाई के लिए बांधों का निर्माण कराओ अगर आप संपन्न हो तो। और इसने कहा कि जो आप कार्य कर रहे हो, बर्थडे पार्टी मना रहे हो, एनिवर्सरी मना रहे हो, ये सारी जो चीजें हैं ना, ये सेकेंडरी, और इनका जो लाभ होने वाला है वो लाभ सिर्फ अल्प लाभ है। अगर आपको ज्यादा लाभ चाहिए तो आप धम्म के इन कार्यों को, इन नैतिक कार्यों को क्या करें, बढ़ावा दें। कहानी समझे? तो अशोक इन धर्मों की बात करता है और इन नैतिक नियमों की क्या करता है, बात करता है। और ये धर्म के जो सभी धर्मों की नैतिक नियमों को इसने यहां पर शामिल किया। यहां तक तो सब सही है, लेकिन इन्हीं नियमों की वजह से, इन्हीं नैतिक नियमों की वजह से अशोक को जिम्मेदार ठहरा जा, ठहराया जाता है कि भैया अशोक ने इन्हीं नैतिक नियमों की वजह से इसने अपना पूरा धर्म, पूरा ध्यान किस पर लगा दिया, पूरा ध्यान इसने धर्म पर लगा दिया। और किस धर्म के लिए? इसने बौद्ध धर्म के लिए इसने पूरा अपने आप को न्यौछावर कर दिया, अपने प्रशासन को न्यौछावर कर दिया, इसने पूरा प्रशासन अपना लगा दिया। इसने क्या किया, अपने बेटे, इसने बेटे बेटी पुत्र पुत्री महेंद्र संघमित्रा को कहां भेज दिया, श्रीलंका भेज दिया। इसने धम्म महामात्रों की नियुक्ति की, युक्त रज्जुक प्रादेशिक जो भी अधिकारी थे सबको लगा दिया। इस धम्म की नैतिक बातों को पढ़ने के लिए इसने अभिलेख लिखवा दिए, इंस्क्रिप्शन। इसने क्या लिखा है, इसने अभिलेख लिखा दिए। अब सारा प्रशासन, सारे संसाधन, सारा जो अर्थ था, जो धन था, वो किस पर लगा दिया, बौद्ध धर्म पर जबरदस्त डोनेशन दिया। अब ऐसे में यहां पर क्या हुआ, अशोक जब तक था तब तक सही था, लेकिन अशोक के मरने के बाद प्रशासन तो पहले ही कमजोर हो गया और पूरा आर्थिक रूप से भी ये क्या हो गया, आर्थिक रूप से भी ये क्या हो गया, कमजोर हो गया। एक तो तुमने राज्य को प्रशासन रूप से कमजोर कर दिया और दूसरा आर्थिक रूप से भी कमजोर कर दिया। इस कारण से अशोक को जिम्मेदार ठहराया जाता है कि इसने न तो सेना के लिए कोई प्रशिक्षण, सेना के लिए किसी भी तरह के प्रशिक्षण की बात इसने नहीं की, ठीक है ना, ऐसा इस पर आरोप लगता है। हालांकि एक जगह अटवी जनजातियों को चेताया था, वो एक अलग बात है, लेकिन कहते हैं इसने सेना को प्रशिक्षण से रोक दिया। अब एक फॉर एग्जाम्पल दे रहे हैं, अभी हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने राम मंदिर का उद्घाटन किया और आप देख रहे होंगे कि उस प्रांगण के अंदर राज यानी हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी के पीछे जो उनके सिक्योरिटी गार्ड भी चल रहे थे और उनका आपने पहनावा देखा होगा, पूरी तरह से पहनावा कैसा था, आपने देखा धोती पहने थे, गमछा डाले हुए थे, ठीक है ना, सारी चीजें। अब वो तो एक सिर्फ सिचुएशन थी, एक, एक सिर्फ उद्घाटन की बात थी। अब ऐसे ही हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री पूरा शासन प्रशासन ब्राह्मण धर्म यानी हिंदू धर्म के उत्थान के लिए, उसके प्रमोशन के लिए लगा दें, तो कहीं ना कहीं सेना का जो मनोबल है, सेना का जो भाव है, वो सैन्य ताकत सैन्य की तरफ से निकल के कहाँ जाएगा, धर्म की तरफ निकल के आ जाएगा। जैसे अभी यूपी में किए, फिर केरल में कर लें, उड़ीसा में करें, तमिलनाडु में करें, तो घूम घूम के अगर सेना प्रशासन भी करेगा तो फिर क्या होगा, सेना कमजोर होगी और संसाधन भी क्या होंगे, कमजोर होंगे। और जो दूसरा प्रधानमंत्री कभी आएगा कोई, तो उसके सामने बहुत ढेर सारी चुनौतियां होंगी। तो इस कारण से अशोक को जिम्मेदार ठहराया जाता है। और यही आपको लिखना था कि अशोक जो राज्य चलाना चाहता था वो नैतिक नियमों के माध्यम से चलाना चाहता था। क्यों नैतिक नियमों से? वो चाहता है कि ये राज्य जो है, वो चाहता है कि जो राज्य है, एक तरफ तो सेना और एक जो प्रशासन है, सेना और प्रशासन, और दूसरी तरफ क्या है, नैतिक नियम, नैतिक नियम। तो सेना प्रशासन को ये सोचता है कि कलिंग युद्ध में बहुत हिंसा हुई है और हम इसका प्रयोग अब नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, अपने देश के अंदर अपने राज्य के जो लोग हैं, इन लोगों को हम क्या करेंगे, जिम्मेदार बनाएंगे। इन्हें क्या बनाएंगे, जिम्मेदार बनाएंगे। जैसे अगर हम चोरी करना छोड़ दें, लड़ाई करना छोड़ दें, हम किसी दूसरे का अहित न चाहें, तो फिर शासन प्रशासन की जरूरत क्यों है? क्या न्यायपालिका की जरूरत पड़ेगी अगर हम झगड़े न करें, अगर हम चोरी न करें, कोई भी गलत काम न करें, तो हमको क्या प्रशासन की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। अगर हम सही रूप में अपने नियमों के माध्यम से चलें, नैतिक नियमों से, कि भाई हमें क्या करना है, एक दूसरे की भावनाओं को सम्मान देना है, चाहे महिलाएं हों, चाहे पुरुष हों, चाहे बुजुर्ग हों, चाहे बच्चे हों, हमें सबके साथ अच्छा व्यवहार करना है, तो वहां पर हमें फिर क्या, जब सभी जिम्मेदार होंगे नैतिक रूप से, तो वहां पर शासन प्रशासन की, न्यायपालिका की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। यही अशोक की सोच थी कि हम अपने लोगों को जिम्मेदार ठहरा देंगे। अशोक बहुत दूरदर्शी शासक था और अशोक को ऐसे ही अशोक नहीं महान कहा जाता है, उसके इन्हीं कार्यों की वजह से क्या महान कार्य का महान कहा जाता है, ठीक है ना। तो आपने समझा यहाँ पर कि भैया हमने पढ़ा अभी मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों को हम लोग पढ़ रहे थे और उसमें हमने एक अंतिम पॉइंट था कि अशोक की भूमिका क्या थी। तो हमने कहा अशोक ब्राह्मण धर्म को मानता था और इसने अपने शासन के जब राजा बना 269 बीसी में जब ये जब ये राजा बना था तो इसने क्या किया था, अपने शासन के आठवें वर्ष कलिंग युद्ध किया, भारी हिंसा की और फिर इसका हृदय बहुत द्रवित होता है, हिंसा को त्याग करके ये अहिंसा का समर्थन करता है और इसके लिए इसने भेरी घोष से धम्म नीति को लेके आया।
और इसने कहा अब हम युद्ध से शांति की तरफ चलेंगे। और धम्म क्या था? पाली भाषा में ये धम्म जो संस्कृत में जिसे कहते हैं, तो ये धम्म में क्या प्रावधान थे? नैतिक नियमों का समुच्चय। हम बताए कि वही मोरल वैल्यू जो सभी धर्मों में होते हैं। तो अशोक ने क्या किया? बौद्ध धर्म की तरफ इसका झुकाव था, बौद्ध धर्म ग्रहण किया। शासन प्रशासन पूरा अर्थ आर्थिक संसाधन सब बौद्ध धर्म की तरफ लगा दिए। लेकिन जैसे ही अशोक की मृत्यु होती है उसके बाद जो शासन प्रशासन भी कमजोर होता है, अयोग्य योग्य कर्मचारी भी नहीं रहते उनके पास, और उनके पास योग्य शासक भी नहीं रहते, सेना प्रशासन भी कमजोर हो जाता है। तो ऐसे में यहाँ पर सारी चीजें हुई थी। मैंने कहा अशोक राज्य चलाने के लिए इनको लाया था, क्लियर है ना। और ये सारे पतन के जिम्मेदार कारक थे। आप इधर देखोगे, ये हमने आपको एक यहाँ पर क्या दिया है, एक आउटलुक दिया है कि कैसे आप लिख सकते हो। तो मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण, मतलब अशोक की मृत्यु के पश्चात, है ना, विघटन होने लगा था यह, और लगभग अंतिम मौर्य सम्राट बृहदत्त की हत्या उसके अपने ही सेनापति पुष्यमित्र शुंग द्वारा हत्या के साथ इस विशाल साम्राज्य का पतन हो गया। इस पतन के लिए अनेक कारण या निम्नलिखित उत्तरदायी कारकों को हम जिम्मेदार मान सकते हैं, जैसे अयोग्य निर्बल उत्तराधिकारी, प्रशासन का केंद्रीकरण, राष्ट्रीय चेतना का भाव, आर्थिक सांस्कृतिक असमानताएं, प्रांतीय शासकों का अत्याचार, करों की अधिकता और अशोक का जिम्मेदार होना। ठीक है, इसके बाद एक प्रश्न और हम देखते हैं पंद्रह नंबर में कि बौद्ध स्थापत्य कला, बौद्ध आर्किटेक्चर की क्या करना है आपको, चर्चा करना है। अब आप जानते हो महात्मा बुद्ध हुए, महात्मा बुद्ध ने अपने शिक्षाओं के माध्यम से चाहे तीन रत्न हो, चाहे चार आर्य सत्य हो, चाहे अष्टांगिक मार्ग हो, चाहे दस सील हो, द्वादश निदान हो, ठीक है ना, और चाहे उस बौद्ध धर्म का विभाजन ही क्यों ना हो, चाहे संगीतियां ही क्यों ना हो, ये सारे जो टॉपिक हैं, सारे जो पॉइंट हैं, वो बहुत ही कीवर्ड हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहां पर अभी तक ये प्रश्न नहीं आया है कि बौद्ध स्थापत्य कला की चर्चा करें, बौद्ध स्थापत्य कला की चर्चा करें। तो ये प्रश्न हो सकता है पंद्रह नंबर में आ जाए। तो आपको लिखना क्या है कि बौद्ध स्थापत्य कला में पहले आप समझे तत्व क्या है, फिर हम परिचय देंगे। इसको भी हम क्या करेंगे, पहले इसका क्या करेंगे आप, परिचय। कोई भी प्रश्न हो पंद्रह नंबर का तो उसमें हम क्या देंगे, एक इंट्रोडक्शन देंगे, एक हम क्या देंगे, एक हम इंट्रोडक्शन देंगे, एक परिचय हम देंगे। परिचय के बाद हम देखेंगे इसके कीवर्ड क्या हैं, इसके कौन कौन से तत्व हैं। भैया स्थापत्य में कौन कौन से एलिमेंट हो सकते हैं, कौन कौन से तत्व हो सकते हैं। तो हम किसकी बात करेंगे, सबसे पहले स्तूप की बात करेंगे कि भाई महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके अवशेषों पर कुछ स्तूप बनाए गए। फिर स्तूपों के अलग अलग प्रकार भी हो गए थे, शारीरिक, पारभौमिक, संकल्पित, है ना, पूजार्थक। तो अलग अलग क्या हो गए, स्तूप बनाए जाने लगे। हम देखेंगे जैसे सारनाथ में भी स्तूप बना हुआ है, अशोक ने भी स्तूपों चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया था, है ना। तो यहाँ पर ढेर सारे स्तूप हम देखेंगे। स्तूप के बाद हम क्या देखेंगे, इनके तत्व क्या हैं, बिहार। बिहार हम देखेंगे कि बिहार क्या थे, जैसे जेतवन विहार नाम सुना होगा आपने, अशोक ने भी एक अशोकाराम विहार की बात की है देने की, ठीक है ना, दिया था। और आपने जेतवन विहार नाम सुनाई था, अशोकाराम विहार सुनाई था। आम्रपाली ने भी वैशाली में एक विहार दिया था।
है ना। बिंबिसार ने भी एक इन्हें बेलुवन विहार दिया था। तो ये विहार हम देखेंगे। फिर इसके साथ ही हम महाविहार देखेंगे। महाविहार का निर्माण कैसे होता है, जैसे आपने नाम सुना होगा नालंदा का, आपने सोनपुर, आपने विक्रमशिला का नाम सुना है, ये सब क्या है, महाविहार हैं। फिर इसके बाद आपने क्या सुना होगा, आपने सुना होगा स्तूप, स्तूप के साथ विहार, महाविहार। और उसके बाद हम किसकी बात करेंगे, हम बात करेंगे चैत्य की। ये तीन तत्व हैं, स्तूप, विहार, महाविहार और चैत्य। एक हम इमेज आपको दिखाते हैं यहां पर, इधर देखो आप जरा, ये क्या है, स्तूप है। इस स्तूप की संरचना हम देखेंगे, इस संरचना के फिर हम प्रकार देखेंगे, प्रमुख स्तूप देखेंगे, और इस तरह से हम क्या करेंगे, एक एक पॉइंट को बेहतरीन तरीके से कवर कर लेंगे। सबसे जरूरी मेरे भाई है कि यहां पर आप पहले क्या करेंगे, प्रश्न को डिफाइन करेंगे। पूछा है स्थापत्य कला, तो पहले इसका क्या करेंगे, हम परिचय देंगे, फिर उसके हम तत्वों को शामिल करेंगे, स्तूप, विहार, महाविहार, चैत्य। अब जैसे स्तूप की बात आ जाए तो स्तूप का पहले हम क्या देंगे, थोड़ा सा एक लाइन इसमें, हम एक लाइन में क्या बताएंगे कि स्तूप का अर्थ बताएंगे, इसका अर्थ बताएंगे। फिर हम इसकी क्या बताएंगे, इसकी हम संरचना, स्ट्रक्चर बताएंगे, कैसा कैसा, कौन कौन से तत्व इसमें होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम इसके प्रकार बताएंगे। फिर हम क्या बताएंगे, इसके, इसके कुछ प्रमुख, जैसे प्रमुख स्तूप, प्रमुख स्तूप बताएंगे। अब आपने यहां पर दो लाइन का तो दे दिया आपने परिचय, दो लाइन का आपने परिचय दे दिया, एक लाइन में आपने इसका अर्थ बता दिया, चार लाइन में आपने इसकी संरचना बता दी, पांच लाइन में, सॉरी चार से पांच लाइन में आपने इसके प्रकार बता दिए, और प्रमुख स्तूप अगर बता दिए आपने दो लाइन में चार पांच स्तूप आपने प्रमुख बता दिए, तो कितना बेहतरीन आंसर हो जाएगा। और उसके बाद आप बिहार का अर्थ बता दोगे कि बिहार का अर्थ क्या था, बिहार का क्या अर्थ था, तो इसके अर्थ को बताओगे। और उसी तरह से महाविहार के बारे में बताओगे, इनका अर्थ और इनका उद्देश्य, इनका भी अर्थ और इनके उद्देश्य को बताओगे कि आखिर भैया इनका उद्देश्य क्या था। और इसके बाद इस चैत्य की थोड़ा सा परिभाषा, थोड़ा सा इसके बारे में बताओगे, चैत्य के बारे में कि चैत्य क्या होते हैं, ठीक है ना, चैत्य क्या होते हैं और इनकी भी जरूरत क्यों पड़ी, और प्रमुख, प्रमुख चैत्य बता दिए आपने। तो भाई साहब आपका जो आंसर होगा गजब का होगा। आपके कॉपी चेकर जो होंगे उनके अंदर हिम्मत नहीं पड़ेगी कि यार हम इस बंदे को कि बारह नंबर दें कि तेरह नंबर दें, इसने कुछ छोड़ा ही नहीं है। सबसे पहले आपको करना क्या है, उस टॉपिक का पोस्टमार्टम कर दो। हमने कहा बौद्ध स्थापत्य कला, <clears throat> तो आप क्या बताओगे? बौद्ध धर्म की स्थापत्य कला के क्षेत्र में हमें स्तूप, विहार, महाविहार एवं चैत्यों का विकास देखने को मिलता है, है ना। ये अपनी स्थापत्य कला की अमूल चूल क्या है, एक विशेष शैली में विशेष विशेषताओं के साथ, है ना, एकदम स्पेशली यहाँ पर बहुत ढेर सारी यहाँ पर इनके क्या थे, तत्व थे। इन सारी चीजों को आप क्या करोगे, बताओगे। परिचय में आप इन सब का एक एक नाम लेने के बाद क्या करोगे, बताओगे कि इनका विकास देखने को मिलता है, इनकी अपनी एक अलग शैली थी और इनके उन शैलियों में अलग अलग क्या थे, तत्व थे। कहानी समझे ना। बेहतरीन इंट्रो देने के बाद आप क्या करोगे, तत्व बताओगे। तो सबसे पहले क्या डालोगे, स्तूप। पहले ही हमने पोस्टमार्टम किया, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले दो लाइन में परिचय देंगे कि बौद्ध स्थापत्य कला में हमें स्तूप, विहार, महाविहार, चैत्यों का विकास देखने को मिलता है, है ना। ये इनकी अपनी एक अलग शैली थी, है ना, और इनका सभी का निर्माण अपने अलग-अलग उद्देश्यों के लिए किया जाता था। इंट्रो हो गया। अब इसके बाद हम एक-एक की बात करेंगे। हम किसकी बात करेंगे, हम स्तूप की बात करेंगे। तो स्तूप का जो अर्थ होता है मेरे प्यारे साथियों, स्तूप का जो अर्थ है, अर्थ होता है थुआ या ढेर, थुआ या ढेर होता है, ठीक है ना। और इसका पहला उल्लेख देखा जाए तो इसका पहला उल्लेख कहाँ मिलता है, ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है ना, ऋग्वेद में मिलता है। और फिर बात की जाएगी इसकी संरचना, अर्थ हो गया, इसकी संरचना बताएंगे हम। तो संरचना बताने के लिए हम आपको इस स्तूप पे ही दिखा देते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले क्या है, सबसे पहले अगर संरचना की आप बात करोगे तो ये क्या है, आधार है, और एक थुआ की तरह, मतलब थुआ है, अर्धगोलाकार है। अगर अर्धगोलाकार है तो इस तरह से क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगी संरचना। अब ये हो गया थुआ, ठीक है ना, ये हो गई इसका आधार। अब यहां पर इसकी एक है पेटी टाइप की हर्मिका, यहां पर है यष्टि और यहां पर है ये छत्र। अब इसे चारों तरफ से क्या कर दिया गया है, घेरा बनाया, और चारों पे क्या है, यहां पर प्रवेश द्वार बना दिए गए हैं। क्या बना दिए गए हैं, प्रवेश द्वार, चारों तरफ प्रवेश द्वार हैं। और इन प्रवेश द्वारों को बेहतरीन तरीके से क्या किया गया है, नक्काशी की गई है। और यहां पर आप देखोगे इस पेटी में जो चाहे बुद्ध हो, चाहे महात्मा बुद्ध हो, चाहे बोधिसत्व हो, बोधिसत्व हो, और चाहे इनके प्रमुख महत्वपूर्ण शिष्य हो, इनसे जुड़े हुए जो अवशेष थे, चाहे इनके प्रयोग में की जाने वाली सामग्री हो, उन्हीं को रख करके ये क्या बनाए थे, स्तूप पूजा स्थल बना गए थे भैया। उनसे जुड़े हुए लोग, चाहे वो शिष्य हो, चाहे बोधिसत्व हो, और चाहे महात्मा बुद्ध हो। कहानी समझे ना। और यहीं पर इसी पेटी में यहाँ पर क्या इनसे जुड़े हुए कुछ तत्व होते थे। तो आप समझना अर्थ क्या है, ये संरचना इनकी ऐसी है, ठीक है ना। अब इसको देख लो संरचना को, इस संरचना को आप इधर देखोगे तो ये क्या है, एक बाउंड्री वॉल है, ठीक है ना। ये क्या है, एक बाउंड्री वॉल है। फिर उसके बाद क्या है, इसे मेधी कहा जाता था, जिसकी रोलिंग होती थी ना, मेधी है ये। फिर उसके बाद ये वाला क्या है, ये है अंड, जिसे बोला जाता था अंड। फिर हमने कहा कि ये जो है ऊपर जो चौकी टाइप की, इसे हर्मिका। और इसे क्या है, ये था यष्टि, यष्टि, और ये है छत्र, ठीक है ना। और इसी में महात्मा बुद्ध उनके शिष्य या बोधिसत्व से प्राप्त जो भी चीजें थी वो इसमें क्या थी, रखी जाती थी। ये होते कैसे थे, ये ठोस होते थे, सॉलिड, एकदम पूरी तरह से ये कैसे होते थे, ठोस होते थे। और ठोस के साथ साथ यहाँ पर जो हम दिखा रहे हैं आपको, यहाँ पर तोरण द्वार जो हमने चार यहाँ पर बताए थे आपको कि भैया हमने कहा कि चार जो प्रवेश द्वार होते हैं इन्हें क्या बोला जाता था, तोरण द्वार। अब तोरण द्वार कैसे, देखो यहाँ पर बेहतरीन, ये क्या है, तोरण द्वार। और इन तोरण द्वारों के माध्यम से इन्हें सजाया जाता था। यहाँ पर महात्मा बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई विभिन्न जातक कथाओं की कहानियां, उनके गृह त्याग, उनसे जीवन से संबंधित जो पशु पक्षी हैं, चाहे हाथी हो, चाहे घोड़े हो, चाहे वो तपस्या पर बैठे हो, चाहे वो ज्ञान प्राप्त कर रहे हो, चाहे वो गृह त्याग कर रहे हो, ठीक है ना, चाहे वो भिक्षा मांग रहे हैं, चाहे उनका शरीर एकदम जर्जर हो गया है, चाहे वो सुजाता के हाथ की खीर ग्रहण कर रहे हैं, तो ये सारे तत्व यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। बेहतरीन इस पर क्या हो रही है, एकदम नक्काशी के माध्यम से विभिन्न इनके आम जनजीवन के चित्रों को यहाँ पर उकेर के इन्हें सजाया गया है, ठीक है ना। और यहाँ पर आप देखोगे इन स्तूपों की संरचना आपने देखी कि भाई जो संरचना है यहाँ पर, ये संरचना थी। और उसके बाद ये भी धमेख स्तूप आप देखोगे, है ना, बिहार में पड़ता है, क्या नाम है इसका, धमेख स्तूप है, है ना। और उसके बाद ये विश्व शांति स्तूप राजगीर का, राजगीर का ये क्या है, विश्व शांति स्तूप है। ये अलग अलग संरचनाएं आप देखोगे, ये यष्टि ये है, ये वही सांचा, ये खिड़की यानी क्या है, ये चौकी है, और ये यष्टि है, और ये ऊपर क्या है, छत्र है, यहाँ पर ये हर्मिका, सॉरी हर्मिका ये है, और उसके बाद ये क्या है, अंड है, ठीक है ना, सॉलिड होते थे। तो राजगृह का विश्व, विश्व शांति स्तूप है ये। तो आपने यहाँ पर क्या देखा, आपने मेरे प्यारे साथियों अभी तक जो आपने देखा स्तूप, स्तूप की संरचना देखी कि संरचना में क्या-क्या तत्व शामिल होते थे, ठीक है ना। इस तरह से आपने स्तूपों को देखा, अलग-अलग क्षेत्रों में स्तूप मिलेंगे, ये तोरण द्वार देखे, ठीक है ना। अब इन स्तूपों के अगर प्रकार की बात करोगे तो इनके प्रकार हमें देखने को मिलते हैं। इन स्तूपों के प्रकार कैसे मिलते हैं, टाइप इसके प्रकार क्या है स्तूपों के, तो प्रकार आप देखोगे शारीरिक, शारीरिक है ना, पारभौमिक है ना, संकल्पित या पूजार्थक, संकल्पित, ठीक है, और उद्देशिक, उद्देशिक या पूजार्थक, पूजार्थक, ठीक है ना। यहां पर क्या, ये पूजार्थक, ये है पूजार्थक। ये चार प्रकार के इनके क्या देखे जाते हैं, स्तूप। अब ये शारीरिक स्तूप क्या थे, शारीरिक स्तूप की अगर आपसे बात की जाएगी तो शारीरिक स्तूप जैसे महात्मा बुद्ध, बुद्ध और बोधिसत्व।
इसके बाद जो भिक्षु हुए सन्यासी, भिक्षु इनके शिष्य, इनसे जुड़े हुए इनके अवशेष, इनके क्या हैं ये अवशेष, चाहे वो इनकी हड्डियां हो जाएं, चाहे राख हो जाए, जैसे हड्डी है इनकी, इनकी राख है, है ना, इनसे जुड़े हुए। जैसे महात्मा बुद्ध की जब मृत्यु हुई थी तो उनके अवशेषों को लगभग आठ से नौ भागों में बांटा गया था और मूल नौ, नौ से आठ से नौ क्या बने थे, स्तूप बने थे। कहानी क्लियर है? इसी तरह से पारभौमिक, पारभौमिक का मतलब क्या है, ये बे स्तूप हैं। जैसे महात्मा बुद्ध को, महात्मा बुद्ध ने जिन वस्तुओं का प्रयोग किया, वस्तुएं उपभोग की चीजें, उपभोग की चीजें, उपभोग में लाई गई, लाई गई वस्तुएं, वस्तुएं। अब जैसे महात्मा बुद्ध कटोरे में भोजन ग्रहण कर रहे हैं, अब वो कटोरे का क्या होगा, पूजा होगा। महात्मा बुद्ध जिन खड़ाऊ को पहनते थे उनकी क्या होगी, पूजा होगी। महात्मा बुद्ध जिस बिस्तर पर सो रहे हैं उसकी क्या होगी, पूजा होगी। महात्मा बुद्ध का जहां पर महात्मा बुद्ध जिस को है ना खा रहे हैं, जिसको पहन रहे हैं, जिसको यूज कर रहे हैं, जो भी, चाहे बोधिसत्व हो, चाहे उनके शिष्य हो, चाहे महात्मा बुद्ध हो, इनसे जुड़े हुए जो भी उपयोग में लाई गई वस्तुएं हैं, उन वस्तुओं की यहां पर क्या होगी, पूजा होगी। उसके बाद यहां पर उद्देश्य क्या है, उद्देश्य उनके जीवन से जुड़े हुए स्थान, कुछ महत्वपूर्ण स्थान, स्थानों की पूजा या किसी विशेष महत्व, विशेष महत्व से जुड़ा हुआ हो कोई भी पॉइंट। अब जैसे अभी हमने देखा कि अयोध्या में, अयोध्या में क्या हुआ, भगवान राम के लिए प्राण प्रतिष्ठा, वहां पर एक बेहतरीन मंदिर, भव्य मंदिर का निर्माण किया गया। हमारे आदरणीय देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने उसका क्या किया, उद्घाटन किया, पूजा परंपरा को संपन्न कराया। और ऐसे ही अगर हम महात्मा बुद्ध की बात करें तो भाई लुम्बिनी, लुम्बिनी क्या है, लुम्बिनी क्या है, लुम्बिनी जन्मस्थल है कि नहीं है? बोध गया, बोध गया क्या लिखोगे आप, जन्म के या लुम्बिनी जन्म, बोध गया ज्ञान प्राप्ति का। और उसके बाद अगर आपसे बात की जाए कि भाई सारनाथ, अगर इस जगहों पर अगर स्तूप बने हैं तो ये क्या है, इनके विशेष महत्व के हैं कि नहीं है? राजगीर, कुशीनारा, समझ में आ रहा है ना, यहां पर ये क्या विशेष महत्व के इनके स्तूप हैं। पूजार्थक उनके फॉलोअरों ने, उनके अनुयायी, जो उनके अनुयायी जो थे, इन अनुयायियों ने जो जो स्तूप बनवाए उन्हें पूजार्थक स्तूप के नाम से जानते हैं। कहानी समझ गए? और एक लाइन में अगर कहा जाए कि स्तूप, अब समझो आप स्तूप, स्तूप का मतलब है बौद्धों के बौद्धों के ये क्या हैं? पूजा स्थल। कहानी समझे, बौद्धों के ये पूजा स्थल। अब आपने स्तूप का अर्थ समझा, स्तूप क्या है, पूजा स्थल, स्तूपों की आपने संरचना देखी है ना। और प्रमुख अगर स्तूपों की बात करें तो सांची है, सारनाथ है, ठीक है ना, बोध गया है, कुशीनारा है, ठीक है ना। ऐसे बहुत ढेर सारे यहाँ पर राजगृह, ढेर सारे आपको स्तूप आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, है ना। और विदेशों में इन्हें पगोड़ा के नाम से जानते हैं। विदेशों में इन स्तूपों को किस नाम से जानते हैं? पगोड़ा के नाम से जानते हैं। अब आपने यहाँ पर स्तूप की संरचना, स्तूप के बारे में सारी चीजें आपने समझी। अब हम बात करेंगे बिहार की। बिहार क्या होते हैं? जो बौद्ध भिक्षु हैं, बौद्ध जो भिक्षु जो हैं, बौद्ध भिक्षुओं के, बौद्ध भिक्षुओं के ये निवास स्थल थे, जहां पर बौद्ध भिक्षु क्या करते थे? निवास करते थे, बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थल। अब जैसे आपने नाम सुना होगा वर्षावास। दरअसल बौद्ध, बौद्ध शिक्षा का एक महत्वपूर्ण तत्व यह था, बौद्ध शिक्षा का एक महत्वपूर्ण तत्व यह था कि आप क्या करेंगे, सिर्फ बरसात के समय में चार माह केवल एक स्थान पर रुक सकते, केवल चार माह आप क्या करेंगे, एक स्थान पर रुककर क्या करेंगे, निवास कर सकते हैं, उसके अतिरिक्त आप बिल्कुल नहीं, ठीक है ना। तो जब वर्षा की ऋतु है तो वहां पर रुकना पड़ेगा, तो वर्षा के ऋतु में इनके रुकने के लिए कुछ आवास बनाए गए, उन्हीं को क्या कहा जाता था, बिहार कहा जाता था। तो बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थल हैं, इनको आप लिखोगे कि बिहारों का निर्माण कराया। कौन कौन से बिहार हैं, जैसे कुछ प्रमुख बिहारों की बात की जाए तो जैसे बेलुवन, एक आध एग्जाम्पल दे देंगे, वेलुवन विहार की आप बात करेंगे। बेलुवन विहार के बाद जैसे अशोकाराम विहार, अशोकाराम विहार, ठीक है ना। उसके बाद आप लिख देंगे जेतवन, जेतवन विहार की आप बात करेंगे तो जेतवन विहार वही अनाथ पिंडक ने जो महात्मा बुद्ध को 18 एकड़ का दान कर दिया था सोने की मुद्राओं से बिछा करके, तो ये जेतवन विहार अनाथ पिंडक वाला। उसके बाद आप यहां पर और दिखा सकते हो कि भाई आम्रपाली ने भी विहार दिया था, आम्रवन, आम्रवन, आम्रपाली ने भी ध्यान यानी विहार दिया था। कहां पर? ये, ये वैशाली में मेरे प्यारे साथियों, ठीक है ना। तो इस तरह से आप बिहार दे दोगे, यहां पर दिखा दोगे। अब उसके बाद बात आती है महाविहार की। महाविहार, महाविहार क्या थे? इनका आकार बहुत बड़ा था। ये बिहार जो थे ये भी निवास स्थल, निवास स्थल एवं ये महत्वपूर्ण रूप से शिक्षा के केंद्र थे, शिक्षा केंद्र, ठीक है ना। महत्वपूर्ण रूप से क्या थे ये? शिक्षा के केंद्र थे। तो इस तरह से अगर आप देखो कि निवास स्थल शिक्षा के केंद्र थे और रहने के लायक। अब एग्जाम्पल में आप क्या देखो, जैसे नालंदा, नालंदा, जैसे विक्रमशिला, नालंदा, विक्रमशिला, जैसे सोनपुर, सोनपुर, ये क्या है? सब बिहार है। ये रहवास के साथ साथ ही शिक्षा के भी केंद्र थे। वो एक अलग बात है कि बख्तियार खिलजी ने क्या कर दिया था, बर्बाद कर दिया था। और हम पढ़ रहे हैं क्या, बौद्धों की स्थापत्य कला, बौद्ध की स्थापत्य कला, समझ रहे हो ना। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने परिचय देखा, हमने स्तूप की बात की, प्रमाक, प्रकार, संरचना, अर्थ, प्रमुख स्तूप। फिर हमने बिहार, बिहार का अर्थ देखा रहने के लिए, और उद्देश्य क्या था समझ गए, अर्थ क्या है निवास स्थल, उद्देश्य क्या है रहने के लिए। महाविहार क्या है, संरचना में बड़े थे बिहारों से, और ये महत्वपूर्ण रूप से निवास एवं शिक्षा के महत्वपूर्ण केंद्र थे। और आपने नाम सुना होगा नालंदा तो महायान शाखा का ऑक्सफोर्ड कहा जाता था। अब बात आती है अंतिम पॉइंट, हम किसकी बात करेंगे, हम बात करेंगे मेरे प्यारे साथियों चैत्य की, ठीक है। हम जो बात कर रहे हैं चैत्य की, ये नालंदा का एक स्ट्रक्चर है, आप यहाँ पर एक देख सकते हो इसे। उसके बाद हम चैत्य की बात करते हैं। पहले ये चैत्य देख लो, इस तरह से ये क्या है, चैत्य है ये। और ये वाली चैत्य को आप इधर, ये आधा कटा हुआ क्या है, ये संरचना है। कार्ले कन्हेरी की गुफाओं में आप ढेर सारे चैत्य देखोगे दक्षिण भारत में, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में। तो यहाँ पर अब हम बात करेंगे किसकी, हम बात कर रहे हैं चैत्य की। अभी आपने क्या देखा, ये स्तूप, बिहार, और अब बात कर रहे हैं हम लोग चैत्य की। चैत्य क्या है, चैत्यों में अगर आप देखोगे ये निवास और पूजा स्थल, निवास और पूजा स्थल मतलब जहां पर बिहार हो, जहां पर बिहार बने हो और जहां पर चैत्य भी हो, सॉरी जहां पर स्तूप भी हो, जहां पर क्या हो, स्तूप हो और बिहार दोनों हो, उस अवस्था को क्या कहते हैं, चैत्य कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल की अगर बात करें, नासिक में कार्ले, ठीक है ना, कन्हेरी, कन्हेरी की गुफाओं में यहां पर क्या है, ये भाजा, भाजा का क्या है, ये चैत्य, कन्हेरी, कन्हेरी में चैत्य, कार्ले में चैत्य, ठीक है ना, अमरावती में, है ना, ये सारे क्या है, ये चैत्य है महत्वपूर्ण। अब जैसे इनकी संरचना क्या होगी, संरचना ऐसे होगी जैसे ये क्या है, एक पहाड़ी है बड़ी सी, ये पहाड़ी है मेरे प्यारे भाई, ये है पहाड़ी, ठीक है। और इस पहाड़ी को क्या किया गया, इसे खोखला बना दिया गया इस पहाड़ी को। अब खोखला कैसे बना दिया गया, इस तरह से यहां पर इसे क्या बना दिया गया, ये बना दिया गया खोखला, ठीक है ना। अब इसमें अंदर संरचना कैसी होगी, इसमें अंदर संरचना यहां पर ये क्या बना है, ये रहने, यहां पर रहने के क्या है, ये ये भी खोखले हैं। यहां पर आप देखोगे ये है रहने के स्थल, कमरे टाइप के है ना, यहां पर ये इन्हीं को कहा गया ये बिहार है, ठीक है, ये रहने के स्थल है। और चैत्य का आकार कहां पर, चैत्य को यहां बीच में चैत्य को बना दिया गया। कुछ तो चैत्य जो है, सॉरी कुछ तो ये स्तूप जो है, ये है स्तूप।
अरे यार मिट गया, कोई बात नहीं है, ठीक है ना। आप इधर देख लेंगे, इमेज में यहाँ देख लेंगे। ये जो अंदर है वो चैत्य है, जो हम बीच में बना रहे थे ये क्या है, सॉरी जो अंदर की तरफ है वो है बिहार, और ये क्या है, स्तूप। इधर जो रहने की जो अवस्थाएं ये बिहार है, निवास स्थल, और ये क्या है, ये है स्तूप। और दोनों को मिलाकर के क्या कहा जाता है, दोनों को मिलाकर के चैत्य कहा जाता है, ठीक है ना। तो फिर से मैंने कहा, मैंने कहा कि जो बौद्ध स्थापत्य की मैंने बात की थी, बौद्ध स्थापत्य कला को मैंने पंद्रह नंबर में बताने का प्रयास किया। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसका एक परिचय देंगे। परिचय देने के बाद आप क्या करेंगे, परिचय देने के बाद आप देखेंगे कौन कौन से कीवर्ड हैं। तो सबसे पहले आप स्तूप की बात करोगे, स्तूप में आप क्या बताओगे, इसका अर्थ बताओगे, फिर आप इसकी संरचना को बताओगे, स्तूप की आप संरचना को बताओगे, और संरचना को बताने के बाद इसके क्या बताओगे, इसके प्रकार को बताओगे, ठीक है ना। प्रकार बताने के बाद आप वही जो प्रकार हैं इसके, और उसके बाद आप महत्वपूर्ण, है ना, महत्वपूर्ण स्तूप को भी आप लिख दोगे। पहला पॉइंट क्लियर। फिर दूसरा आप क्या लिखोगे, दूसरा आप लिखोगे यहां पर बिहार। स्तूप के बाद क्या आएगी बात, बिहार की। तो बिहारों का अर्थ लिख देना आप, या उद्देश्य एक ही बात है, क्यों था भैया, है ना, अर्थ क्या है, निवास स्थल, है ना। और यहां पर प्रमुख बिहार लिख देना जो इन्हें मिले हैं, प्रमुख बिहार, ठीक है ना, प्रमुख बिहार लिख देना। और उसके साथ आप तीसरा पॉइंट क्या लिखोगे, महाविहार। महाविहारों के बारे में भी बताओगे, नालंदा, विक्रमशिला, ठीक है ना, इनको आप बताओगे, और इनके भी कुछ महत्वपूर्ण नाम लिखोगे। और उसके बाद आप एक पॉइंट क्या लिखोगे, चौथा पॉइंट लिखोगे आप चैत्य, और चैत्यों का अर्थ आप बताएंगे, ठीक है ना, और प्रमुख क्या बताओगे, प्रमुख चैत्य बताओगे, ठीक है ना। और अगर इनके, अब इन सब के अगर विकास की स्थिति देखोगे तो इनकी शुरुआत कहां से होती है, शुरुआत होती है इनकी महाजनपद काल से, महाजनपद काल से इनकी शुरुआत होती है। और मौर्य काल में इनका एकदम पीक पहुंच जाता है, मौर्य काल में इनका क्या हो जाता है, पीक होता है। और उसके बाद दक्षिण भारत में भी देखोगे तो मौर्योत्तर काल में भी इनका विकास देखने को मिलता है। हालांकि गुप्त काल में इनका जो है, है ना, उतना विकास देखने को नहीं मिलता। बाद में आके जैसे कुमारगुप्त ने नालंदा की स्थापना कराई थी, और बाद में पाल शासकों ने भी बौद्ध धर्म को क्या किया था, संरक्षण दिया, और उन्होंने भी क्या किया था, बंगाल के पाल शासक। तो यहां पर इसका विकास देखने को मिलता है। तो I hope मेरे प्यारे साथियों आपका ये प्रश्न, दोनों प्रश्न पंद्रह नंबर के किस तरह से आप ड्राफ्ट करोगे, यहां पर हमने पूरा यहां पर क्या दिया है, स्तूप का अर्थ क्या है, सारी चीजें, है ना, किस तरह से क्या होता है यहां पर, ये सारे फीचर हमने आपको यहां पर बताया। फिर हमने यहाँ पर टाइप ऑफ स्तूप बताए, हमने पारभौमिक उद्देश्य है ना, पूजार्थक, हमने सब की यहाँ पर चर्चा की है। स्ट्रक्चर की बात की है हमने, स्ट्रक्चर के इसके पार्टों की भी हमने यहाँ बात की है, है ना, कि किसे वेदिका, मेधी, अंड, हर्मिका, यष्टि कहा जाता है, प्रत्येक की हमने यहाँ पर बात की है। इसके पार्ट्स की हमने यहाँ पर वही सब की हमने यहाँ बात की है, है ना। तो आई होप साथियों क्लियर हुआ होगा, है ना। अब हम कल मिलेंगे, मध्यकाल के प्रश्नों की बात करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, दरअसल वक्त कम है, तो दक्षिण भारत के अगर इतिहास की मैं बात करता, लेकिन यहाँ पर क्या है, दक्षिण भारत में अब तक दो नंबर और चार नंबर के प्रश्न पूछे गए हैं और दो नंबर चार नंबर को हम बता चुके हैं, ठीक है। तो अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, मिलते हैं फिर, थैंक यू।